जल था स्टेश्फ नमस्टेश जियू साथ कहां से बुलें जी सीटापूर से बहुत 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 कप डीग कथा बाचक है है उद्य क्या नाम आप कसुआत जी राध़ की फ़ोग्त रागी से वगोट फ़ोड़ाय गतृतन जी अठीड़arm बहुत बहुत धन्यबाजी रामकुशुर्ब उतम जी जैसे मेरा नाम नरदेव है तो मेरा नाम नरदेव है मैं जन्पद बदान्यों से और थाना हजरत पूर । ग्राम चंग सी पड़ता है मेरा और एक संखा थी यार वो बहुत बचकों में कथा बचकों में यार बड़ा धरशनातन वालों में उन्हें लफडा होगा एक संखा थी को संखा समधान हो जाती यार जैसे मेरी संखा यह है प्यां जो सिदार्त महराज थे जौ राजा थे हालो तो उन्होंने अपने राज में सम्मिधान कौन सा चलागू किया था उन्होंने कोई मतलब नहीं सबच पाया तुमारी वात का जो तथाकत गौतम के पिता थे सिद्धार यह और अपने राज में कौन सा सम्मिधान जंता के सामने पेश किया था उन्हों समसा है और कौन लेख टेस्ट सुम बोल रहे हो भी यह अरे कंस्ट मानव गी है हमारी हमारी जाती मानव टा की है कोई इसमें कोई जगड़ा की और कोई जात्मात का पक्ष नहीं नहीं मतलब पहले में पता चल जाए कि तुम क्या जानना चाहते हो और मतलब किसलिए पून के वह न हमने इसलिए पून की हम दो चार कथा बाच को बहुत द्यों से प्रसंद कर चुके आज तक इसका हमें कोई हल नहीं नि और में लोकी तो यह मां चाहता हbourg मोर्त की झी जो माहराज सिदोधन थे उनके राज में उन्होंने अपने में राज में कौन से सम्मिधान और पडीति उनके पूर्व थे वों सा सम्मिधान पालते हैं एध्ली प्ल Hmg मैं जो क्या बताया उनोंनों onu कुछ नहीं बताया ब Θelli मुझे नहीं मालूम भीया और देदा साथी दी में क्या बता है कौनों ने उल्टी सीधी बात की और फॉन कार्ट दिया वोले भाई मेरे पास टाइम नहीं बसे ऐसा सबज़े लिए कि वहीं समय नहीं नहीं तो समय यह चाल फेरी और यह वाद मकारी की मजान बुझ के मालूम नहीं जूत बोलना धंदा है यह जो राक्षस होते हैं ना राक्षस प्रिवर्ती के लोग चत्र और छलकपट में माहर और आगे होते हैं अगर उनसे हकीकत नहीं मुझे नहीं मालूम pleas now के मोन के बात करने का टाइम नहीं होता है यह राक्षसपन होती है और देवता और बनके रही है तो सटिता में बात के आचए न जो है मूह खोल की बात करीए ना इपamen नहीं जो पूछना है आप सामने आएंगे हम आपको बताएंगे लेकिन यह सारी बाते जो बता रहे फून पे इतना हमरे पास अपको मालूम ही नहीं है ना आपको मालूम है कि कपड़ पकड़ जाएगा इसमें आपके पास दम होती ना लंगोटी में तो पहलमान को जब कोई आपके चाहिए उसके लड़े कोई सामने तो भी नहीं आना चाहिए बात रही है मेरे लिए बहुत बड़ा चौटा इसा कुछ नहीं आपको में मालूम क्यों शेटीटी तो करते नहीं है कथा बाचिकों ने लीन होती है और इतियास को पढ़ना ही हमारा तुमारा परमकरत और दूसरा तुनिया दूसरा परस्ट यह था मेरा भीमरा वंडगार ने जब है यह संविदान लिखा था तो बहुत नहीं थे पो उस समय बाध़िष्ट नहीं थे पर बहुत तो उन्होंने सन 1956 बहुत दर्म को सुईकृत किया है यह गलत है यह विरकुल सही है फिर आप लोग यह कैसे कहते हैं कि बापा भीम्राव मेडगर ने सम्मिदान लिख दिया और उसमें तो तीन सो लोगों ने साड़े तीन सो लोगों ने सम्मिदान लिखा है उसकी अधिछता थी उनके पास वो सबसे बड़े चेप्टर पता था थी ने उस पर आप मान हैं तो भाई साब सबके उस पर जुए फाइनेंस पड़े हुए नाम पड़े लोगों ने लिखा है उसके ऊपर मजिश्टर थे उन्हों लिखा यह सब अभी मरने के लंदन में सब दख्खे हुए हैं इंडिया लाइबरी से भी निकलाते है हैं बड़े बड़े बाचक हैं पर जोंट क्यां तक चलेगा मतलब आप लोग कहां तक जूट सपाएंगे यह बता हुए हम लोग जूट बता रहे हैं कि यहां पर लोग जूट बता रहे हैं कि सश्टी गुत्पति को कितने दिन हो गए हैं ऐसा करिए गा तुम सामने आई यह बता बात करेंगे टीव यह फोन पेटना हम ताम